हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों हम लोग noun, verb, adjective और adverb कैसे पहचानते हैं ये देखने वाले हैं। आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट ये श्योर है कि एक क्वेश्चन आपका इनमें से आएगा। आपको एक वर्ड दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि इसका adjective बताओ या इसका noun बताओ या इसका verb बताओ। तो ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा जाता है और डेफिनेटली होता है, ये श्योर होता है कि क्वेश्चन ये आना ही आना होता है। अगर आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लेते हो तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से डेफिनेटली क्लियर होने वाला है दोस्तों। तो आइए देखते हैं कि कैसे कैसे ये पहचाने जाते हैं। देखो सबसे पहले हम लोग noun आइडेंटिफिकेशन पढ़ेंगे कि noun को कैसे पहचाना जाता है। तो देखो मैं आपको आ, बताना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो पे आ गए हो तो प्लीज़ पेन और कॉपी उठाओ और जो जो मैं बताता चलता हूँ उसको लिखते चलो और इसका पाँच से सात बार प्रैक्टिस कर लोगे ना दोस्तों। एक नंबर के लिए हमें पाँच से सात बार से प्रैक्टिस करनी है आज ही के दिन। इन इनको एक बार मेमोराइज करना है उसके बाद और बस आपका काम हो जाएगा, एक नंबर आपका मुफ्त में बन जाएगा। ठीक है, तो चलो अपना कॉपी पेन उठाओ और साथ साथ में देखते रहो। देखो पहला वर्ड है नेस। जब भी आपका कोई वर्ड आएगा ये सबसे ये लास्ट में हम लोग बात करेंगे। जिस वर्ड के लास्ट में नेस आता है वो noun की कैटेगरी में आता है, जैसे कि हैप्पीनेस आ गया, ब्लाइंडनेस आ गया। ओके, उसके बाद देखो शिप, जिस भी वर्ड के लास्ट में शिप आएगा वो भी noun की कैटेगरी में आएगा। जैसे फ्रेंडशिप, देखो लास्ट में शिप आ रहा है। सिटीजनशिप, सिटीजन के लास्ट में भी शिप आ रहा है, ये भी noun हो गया। उसका सी वाई, साई, याद रख सकते हो साई, नेस शिप साई। ठीक है, उसके बाद देखो साई में क्या आ रहा है, लिटरेसी। लिटरेसी में देखो सी वाई मिल रहा है तो लिटरेसी भी noun है। एडवोकेसी, ये सभी noun है। ओके, उसके बाद देखो मैं छोटा कर लेता हूँ और चलो ऊपर। उसका देखो टाई है ना, जब याद रखो साई आ गया तो फिर टाई भी याद रखना है आपने कि लास्ट में टी वाई आ गया, लॉयल्टी, स्टूपिडिटी, तो ये भी क्या होंगे आपके noun हो जाएंगे। लास्ट में इज्म आ गया, ठीक है, इज्म को हिंदी में बोलते हैं वाद, जितने भी वाद होते हैं जैसे आतंकवाद, ठीक है, तो ये सब ऐसा होता है। इस हिंदी में इसका मतलब वाद होता है। देखो अल्ट्रुइज्म, लास्ट में I S M आ रहा है, रियलिज्म, तो ये भी किसकी कैटेगरी में आएगा, noun की कैटेगरी में आएगा। उसके बाद देखो एस I O N, इसको याद रखो सन, ठीक है, सन। देखो कॉम्प्रिहेंशन, डिप्रेशन है ना, लास्ट में देखो एस I O N आ रहा है। उसके बाद टन, सन के बाद टन हो गया ना, देखो करप्शन, डेडिकेशन, इसमें भी आपको लास्ट में टी I O N मिलेगा, ये सभी noun है। उसके बाद देखो मेंट मिलेगा, डेवलपमेंट, डेवलपमेंट, एक्साइटमेंट, ठीक है। उसके बाद एंस मिलेगा, इम्पोर्टेंस, ब्रिलियंस, ठीक है। उसके बाद मिलेगा इंस, ठीक है, कॉन्फिडेंस, ठीक है, एंस और इंस को दोनों रिलेट करके पढ़ना है, डिलीजेंस। उसके बाद आइस वर्ड मिलेगा, इसको देखो मैं रिलेट करके पढ़ाऊंगा जब verb का बता दूंगा तब, ठीक है, कि इंपॉर्टेंट है ये।
आइस को देखो कैसे याद करना है, एडवाइस, प्रैक्टिस, है ना, ये भी क्या है आपके noun है। उसके बाद क्या आएगा आपका हुड, जैसे चाइल्डहुड, अडल्टहुड, ठीक है। उसके बाद ट्यूट आएगा, जैसे institute, substitute, tude, attitude, latitude. उसके बाद टी एथ आएगा, टथ याद रखना है, हेल्थ, वेल्थ, बर्थ। तो ये सारे आपके क्या वर्ड होंगे। ऐसा कोई वर्ड जिसके लास्ट में ये सारे आपको मिलते हैं तो वो noun की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। एक बार फिर से याद करते हैं कैसे याद करना है। देखो आपको याद करना है ऐसे, ness ship साइटाइज्म, ness ship साइटाइज्म, सनटनमेंट, सनटनमेंट, ठीक है, एंस, इंस, आइस, हुड, ट्यूट और ट्यूड, ठीक है। उसके बाद ये टी एथ भी याद रख लेना है दोस्तों। पाँच छः छः बार अगर आप इसको अच्छी तरह से रिवाइज करके पढ़ोगे आपके माइंड में बिल्कुल ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा और जब भी इसका कोई वर्ड दिखेगा ना आप हंसते हंसते इसको टिक कर लोगे। ये मेरा आपके साथ वादा है दोस्तों। तो ये तो थी noun की पहचान की noun को कैसे पहचाना जाता है। देखो इन वर्ड में से निन्यानवे नाइन्टी परसेंट आपका काम हो जाता है। अगर आप इनको याद कर लेते हो तो नाइन्टी परसेंट ये होता है कि आप noun को पहचान लोगे, ठीक है। कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं जिनको याद भी रखना पड़ता है, लेकिन यही में से आएगा आपका एग्जाम में, यही में से मैक्सिमम अभी तक पूछा गया है और यही में से आपका आगे भी फंसेगा, ठीक है। उसके बाद देखो, उसके बाद adjective को कैसे पहचान सकते हैं, तो जिन भी वर्ड के लास्ट में ओ यू एस आए, ठीक है, जैसे लेबोरियस, करेजियस, ठीक है, फुल आए, लेस है, जैसे होपफुल, होपलेस, एंट आए या इंट आए, याद रखना ए एन सी एंस, ठीक है, और ई एन सी ई इंस, ये होते हैं noun, ठीक है। लेकिन एंट और इंट जब आ जाता है तो क्या हो जाता है, ये इंपॉर्टेंट, इंटेलिजेंट, जैसे ऊपर बताया ना मैंने noun में आपको, ये दोनों, ये एंस और इंस जब भी आ जाए तो ये noun, और एंट और इंट जब भी आ जाए तो ये क्या होते हैं adjective. लास्ट में सम लग जाए जैसे हैंडसम, फियरसम, सी एल कल आ जाए, लॉजिकल, इकोनॉमिकल, ओके, तो ये सारे आपके adjective होते हैं। एबल जैसे वैल्यूएबल, टॉलरेबल, ओके, इक आ जाए जैसे इकोनॉमिक, हिस्टोरिक, ठीक है, तो ये भी क्या होते हैं adjective होते हैं। आई बी एल ई आ जाए visible, eligible, I sorry V E आ जाए अट्रैक्टिव, इफेक्टिव, इश आ जाए फूलिश, सेल्फिश, चाइल्डिश, वाई आ जाए, जितने भी वाई लास्ट में होंगे, ठीक है, वो adverb को छोड़ के, adverb में तो एल वाई आता ही आता है, लेकिन जो होता है adjective में वाई आना चाहिए। जैसे क्लाउडी, क्लाउडली होता तभी adverb होता है, लेकिन क्लाउडी है तो ये adjective है। वेल्दी, टेस्टी, उसको वर्ड आ जाए जैसे बैकवर्ड, फॉरवर्ड, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं आपके adjective होते हैं, ठीक है। आपको ये नहीं याद करने, ये नहीं याद करने, सिर्फ आपने ये याद रखने हैं, कुछ गिने चुने हैं, ठीक है। इनको पाँच छः बार आप लिख लो, याद कर लो, आपका एक नंबर बन जाएगा दोस्तों। मैं बता रहा हूँ, मैंने भी ऐसे पढ़े हुए हैं, मैंने पाँच छः बार इनको पढ़ रखा हुआ है और मेरे को ये नहीं भूलते हैं क्योंकि मैंने इसको लिख लिख के पढ़ा हुआ है। आप भी लिख लिख के पढ़िएगा प्लीज़। और जब आप इनको पढ़ बैठेंगे, फ्री बैठेंगे ना, ऐसे कॉपी बंद करके, आंख बंद करके इनको मेमोराइज करने की कोशिश करना। देखो अब verb आइडेंटिफिकेशन की बात करते हैं, तो verb आइडेंटिफिकेशन के दो तीन ही मैंने यहाँ पे लिखे हैं। कोई वर्ड उठा लो, उसकी फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बनाओ। जैसे देखो ये है विजिबल, क्या विजिबल क्यों आपने आज तक थर्ड फॉर्म पढ़ी है, सेकंड फॉर्म पढ़ी है, ठीक है। इकोनॉमिक की आपने कभी आपने आ, वो पढ़ी है, सेकंड फॉर्म पढ़ी है, थर्ड फॉर्म पढ़ी है, क्लाउडी का पढ़ा है, फुलिश का पढ़ा है। तो ऐसे वर्ड जिन्होंने जिन जिनकी सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म हमने आज दिन तक नहीं पढ़ी है, तो वो verb की कैटेगरी में बिल्कुल भी नहीं आएगा। जैसे मैं यहाँ से एक वर्ड उठाता हूँ, जैसे देखो क्लाउडी, ठीक है, क्लाउडी उठा लिया मैंने, तो क्लाउडी के सेकंड फॉर्म बनाओ वाला क्लाउडी नहीं बनेगा ना, तो ये डेफिनेट है कि ये क्या है, verb की कैटेगरी में नहीं आएगा। तो याद रखना, कभी भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि verb आइडेंटिफाई करो, तो आपको एक वर्ड दिया होगा, आपने उसकी थोड़ी सी सेंस बनानी है सेकंड और थर्ड फॉर्म में। अगर उसकी थर्ड और सेकंड फॉर्म बन रही है, आपको लगता है कि ये verb की कैटेगरी में आ रहा है, तब उसको टिक कीजिएगा, अदरवाइज मत कीजिएगा, ठीक है। तो वो आपको मैं प्रैक्टिस सेट में बताऊंगा। इस वीडियो के बाद एक कमेंट कर दीजिएगा आप कि एक प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेके आऊँ मैं या नहीं लेके आऊँ, उसमें मैं आपको डिटेल में बता दूंगा कि verb कैसे पहचानी जाती है, ठीक है। चार पांच रूल ये लिखे हुए हैं, इनको देख लो। देखो लास्ट में एट आ जाए, जैसे क्रिएट, कैलकुलेट। अब देखो कैलकुलेट आपने पढ़ा, कैलकुलेट, कैलकुलेटेड, कैलकुलेटेड पढ़ा है ना आपने, क्रिएट, क्रिएटेड, क्रिएटेड, सेकंड और थर्ड फॉर्म की सेंस बन रही है। लेकिन जैसे हमने वर्ड उठाया क्लाउड, क्लाउडेड, क्लाउडेड पढ़ा है आपने कभी? नहीं पढ़ा है ना। तो ऐसे कुछ वर्ड होते हैं जिनकी थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म पॉसिबल नहीं होती, तो वो verb होते ही नहीं है, वो आपके noun होते हैं और noun से डायरेक्ट adjective बनते हैं, वो उस verb की कैटेगरी में आएंगे ही नहीं, ठीक है। तो ऐसा थोड़ा सा आपने रिलेट करके पढ़ना है। देखो अब डार्क है, है ना, तो डार्क के जब भी लास्ट में आ जाए ई एन, तो वो क्या होती है, verb होती है। अब डार्क, डार्क डार्क पढ़ा है कभी आपने, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म पढ़ी है? नहीं पढ़ी है ना। तो याद रखना, देखो ई एन लगा तभी ये verb बनी, ठीक है, अदरवाइज ये verb नहीं थी। हाइटन, ठीक है, हाइट में ई एन जुड़ गया तभी ये क्या बन गई, verb बन गई। वाइड, चौड़े में लास्ट में क्या बना, ई एन बन गया, आ, लग गया तो ये verb बन गई, ठीक है। उसके बाद जैसे ये आ जाए, I F I आ जाए, वेरीफाई, वेरीफाइड होता है थर्ड फॉर्म इसकी, ठीक है। जस्टिफाई, क्वालिफाई, तो ये वर, ये जो होती है वर्ब्स होती हैं। उसके बाद I S C आ जाए या I Z E आ जाए, जैसे प्रैक्टिस और क्रिटिसाइज। अब याद रखो, याद करो मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि याद रखना, थोड़ा सा आगे बताऊंगा मैं। देखो noun में चलते हैं और मैंने आपको बताया था आइस वर्ड, देखो एडवाइज है, यहाँ से एडवाइज वर्ड उठाते हैं, ठीक है। अब देखो आई सी ई, ठीक है। अब verb में चलो, देखो verb में आपको मैंने यही चीज़ बताया, advise, A D V I S C. अगर मैंने कहा कि ये ए, ये लिखा मैंने A D V I S C, तब ये दोस्तों होगी verb. क्या होगी, verb, क्योंकि I S E जो होता है देखो ये होती है verb. लेकिन मैंने लिखा A D V I C E, तब ये होगा noun. क्यों? क्योंकि मैं रूल बता चुका हूँ कि I S C जिस सॉरी आई सी ई जिस वर्ड के बाद में आ जाता है वो क्या होता है, noun होता है। देखो जब भी एडवाइस की सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म बनाओगे ना आप, तो एडवाइस का एडवाइज्ड करोगे, ना कि इसका करोगे। ये noun है, इसका थर्ड फॉर्म नहीं बनाया जा सकता है। थर्ड फॉर्म हमेशा इसका बनेगा, एडवाइस का एडवाइज्ड होगा। ओके, प्रैक्टिस का प्रैक्टिस्ड हो जाएगा, क्रिटिसाइज का क्रिटिसाइज्ड हो जाता है। तो याद रखना जब भी I S C आता है तो वो verb होती है, I Z D आता है तो वो verb होती है, लेकिन आई सी ई जब भी आता है तो वो क्या होता है दोस्तों, noun होता है। ये डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए, इन्हीं में से पेपर बन जाता है। तो ये मैंने कुछ गिने चुने लिखे थे, गिने चुने क्या मोस्टली मैंने कवर करवा दिए। इन्हीं में से अगर आप इनको अच्छी तरह से लिख लिख के याद कर लेते तो आपके एग्जाम में काम हो जाएगा। इसके बाद मैं प्रैक्टिस सेट ला रहा हूँ, जस्ट इसकी वीडियो को अपलोड करने के बाद प्रैक्टिस सेट डाल रहा हूँ, थोड़ा सा टाइप करना पड़ेगा, तो उसमें मैं आपको अच्छी तरह से क्लियर करवाऊंगा। बस आप पहले इनको याद करना, अच्छे से लिख लिख के याद करना, उसके बाद मैं क्या करूंगा आपको प्रैक्टिस सेट के थ्रू इनको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। I hope दोस्तों आपने इसको एंजॉय किया होगा, आपको ये क्लियर भी होगा होगा ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में आस्क कर सकते हैं, और मैं यही कहना चाहूँगा कि इनको लिख लिख के आप याद कीजिएगा, आपका जो इसका प्रैक्टिस सेट अगला आएगा उसमें अच्छा स्कोर होगा और एग्जाम में भी डेफिनेटली आपका क्लियर होगा ये। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा, और मिलते हैं चलो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।